दोस्तों b2 नेटवर्क का ये पार्ट थर्ड वीडियो है। सेकंड वीडियो में हमने देखा मिशन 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 स्वैप का जो टास्क कंप्लीट करना था, जिसमें डेढ़ सौ पॉइंट क्लेम होने थे, वो हमने क्लेम करके दिखाए ताकि आप भी आसानी से कर पाएँ। इस वीडियो में, ये थर्ड पार्ट वीडियो में हम ग्लो स्वैप और Layer bank का टास्क कंप्लीट करके दिखेंगे कि किस तरीके से कंप्लीट करना है और ये डेढ़ सौ और सौ पॉइंट यहाँ पर हम अर्न करेंगे। तो सबसे पहले ग्लो स्वैप में यहाँ पे सबसे पहले वाले में स्वैप करना है, दूसरे वाले में प्रोवाइड लिक्विडिटी करना है, तीसरे वाले में स्टेक करना है, ठीक है। तो फर्स्ट वाले पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे और डेस्कटॉप मोड पे कर दीजिएगा और सबसे पहले कनेक्ट वॉलेट पे क्लिक करिएगा। ऊपर कनेक्ट वॉलेट दिख रहा होगा आपको,
इसको डेस्कटॉप मोड पे कर लीजिएगा। डेस्कटॉप मोड पे करने के बाद ही इसे कनेक्ट करिएगा। जब कनेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पे रिक्वेस्ट कॉइन का ऑप्शन शो करेगा और रिक्वेस्ट कॉइन पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे कई सारे शो करेंगे। यूएसडीसी शो करेगा, यूएसडीसी के लिए रिक्वेस्ट कर लेंगे, आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी और यहाँ पे आपकी b2 नेटवर्क पे Testnet में फ़ीस लगेगी। कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, ये आपका रिक्वेस्ट हो जाएगा एक हज़ार कॉइन। उसके बाद यूएसडीटी भी रिक्वेस्ट कर लेंगे, इसके लिए भी ट्रांजैक्शन फ़ीस लगेगी, और इसको भी कंफर्म कर देंगे। उसके बाद डब्ल्यू ई टी एच इसको भी रिक्वेस्ट कर लेंगे, इसके लिए भी ट्रांजैक्शन फ़ीस लगेगी, कंफर्म कर लेंगे। ये ट्रांजैक्शन फ़ीस आपने पहले ही ली है, फर्स्ट और सेकंड वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद बीटीसी भी यहाँ पे रिक्वेस्ट कर लेंगे और इसके लिए आपको इस पेज पे रिडायरेक्ट करेगा। तो यहाँ पे हर 24 घंटे में ये क्लेम होता है, तो Metamask में चले जाइएगा और b2 नेटवर्क का एड्रेस यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद वापस इसी पेज पे आ जाइएगा और यहाँ पे अपना एड्रेस पेस्ट करके और क्लेम पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे ये अभी एरर आ रहा है तो कुछ समय बाद करिएगा, आपका ये, ये भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा हम लोगों ने रिक्वेस्ट कर लिया, इसको हम कट कर देंगे। अब यहाँ पे यूएसडीसी में हमारा बैलेंस शो कर रहा है कितना, एक हज़ार यूएसडीसी शो कर रहा है। तो यहाँ पे <clears throat> हम सौ का ट्रांजैक्शन कर लेंगे यूएसडीसी से यूएसडीटी में, ठीक है। और इसके बाद अप्रूव यूएसडीसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैक्सिमम पे हम क्लिक कर देते हैं, मैक्सिमम का अप्रूव देते हैं। Testnet का ही है, कोई रियल ऐसा तो है नहीं, अप्रूव कर देंगे नेक्स्ट करने के बाद। और ये स्वैप हमारा सक्सेसफुल कंप्लीट। और उसके बाद स्वैप का ऑप्शन आएगा, स्वैप पे क्लिक करेंगे और कंफर्म स्वैप पे क्लिक करेंगे। आपके Metamask में वापस से रिक्वेस्ट जाएगी और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे क्लोज़ कर देंगे। ये हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो गया। अब U S D C, U S D T से यू एस डी सी में कर लेंगे। अभी हमने यू एस डी सी से यू एस डी टी में किया तो इसको रिवर्स कर लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम हंड्रेड कॉइन ही नाइन नब्बे कॉइन यहाँ से हम कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अप्रूव नब्बे क्या एक सौ दस कर लेते हैं, एक सौ दस कर लेते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, एक सौ दस। Approve U S D C, U S D T पहले अप्रूवल के लिए जाएगा, उसके बाद ट्रांजेक्शन के लिए जाएगा। इसको भी हंड्रेड परसेंट ही कर देंगे और यहाँ पे नेक्स्ट अप्रूव, उसके बाद अब स्वैप का ऑप्शन आएगा, स्वैप पे क्लिक कर देंगे। अब कंफर्म स्वैप पे क्लिक करेंगे, अब ट्रांजैक्शन के लिए जाएगा और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, क्लोज पे क्लिक कर देंगे। ये हमारा ये स्वैप वाला टास्क यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब बी टी सी में भी चाहें तो उसमें भी ट्रांजेक्शन कर दे सकते हैं, डब्ल्यू ई टी एच में भी कर सकते हैं, ये सब और में कर लीजिएगा आप। स्वैप वाला यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया। पूल में जाएंगे अब हम, और पूल में यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइड कर देंगे हम पूल में, और यहाँ पे यू एस डी टी और U, U S D T और यू एस डी सी ये वाला पूल है, ये फार्मिंग, इसमें हम करेंगे, दोनों में हमारे पास बैलेंस है। और यहाँ पे, आ, यहाँ पे अपने हिसाब से बैलेंस आप लिख लीजिएगा। यहाँ पे मैं ट्वेंटी लिख लेता हूँ, बीस, और यहाँ पे रिक्वेस्ट यू एस डी टी पे क्लिक कर देंगे, अप्रूव यू एस डी टी पे, और ये आपके Metamask में अप्रूवल के लिए जाएगा और यहाँ पे नेक्स्ट पे अप्रूव पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे अप्रूव यू एस डी टी पे क्लिक करेंगे, U S D C approve U S D C के लिए जाएगा। अब पहले यू एस डी टी के लिए गया, अब यू एस डी सी के लिए जा रहा है, फिर इसको भी अप्रूव कर देंगे। अब यहाँ पे हम ऐड लिक्विडिटी पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे ऐड पे क्लिक करेंगे, आपके वॉलेट में वापस से रिक्वेस्ट जाएगी और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देंगे, क्लोज़ कर देंगे। ये आपकी पोजीशन, ये आपकी ओपन हो गई। ऊपर देख सकते हैं ये फार्मिंग आपकी ओपन हो गई। माई पोजीशन पे क्लिक करके इसे देख भी सकते हैं। माई पोजीशन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका दिखेगा। और एक और पोजीशन, उसके बाद हम फार यहाँ पे फार्म का ऑप्शन है, फार्म में चले जाएंगे। तीन हमें टास्क कंप्लीट करना है ना।
यहाँ पे दो टास्क हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। स्वैप कर लिया, प्रोवाइड लिक्विडिटी कर दी, अब स्टेक करना है। <coughs> तो स्टेक वाले ऑप्शन में हम जाएंगे। अब यहाँ पे फार्म में हम जाएंगे। फार्म में आपको यहाँ पे माई माई स्टेक का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे माई स्टेक वाले को यहाँ पे ऑन कर देंगे। फार्म में यहाँ पे आपको माई स्टेक का ऑप्शन मिल रहा होगा, ठीक है। माई स्टेक यहाँ स्टेक यहाँ पे दिखा रहा होगा, इस पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो स्टेकिंग है वो शो करेगा। तो यहाँ पे हमें यूएसडीटी और यूएसडीसी यूएसडीसी ये ऑप्शन मिल रहा है। तो यहाँ पे स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पे एक एरो मिलेगा ऐड लिक्विडिटी के बगल में, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टेक का ऑप्शन शो करेगा। स्टेक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके वॉलेट में रिक्वेस्ट जाएगी और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लोज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमारा स्टेक हो गया। एक, एक, एक लिक्विडिटी हम लोगों ने प्रोवाइड की थी और स्टेक भी यहाँ पे हमारा हो गया, ठीक है। अब अनस्टेक करना चाहें तो इसी पे अनस्टेक पे क्लिक करके इसे अनस्टेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ही करना है। और उसके बाद वापस से इस पेज पे आएंगे तो आप देखेंगे और रिफ़्रेश करेंगे, ये सारे टास्क आपके सक्सेसफुल डन हो जाएंगे। कुछ समय बाद हो जाएंगे, अभी ये आपके <clears throat> रिफ़्रेश हो जाएंगे तो ये आपके टास्क कंप्लीट हो जाएंगे। देखिए ये एक फर्स्ट वाला कंप्लीट हो गया, ये भी कुछ समय बाद कंप्लीट हो जाएगा, ये भी कंप्लीट हो गया, ये भी कंप्लीट हो गया, ये तीनों आपके कंप्लीट हो गए। तो ये स्वैप करना था, प्रो लिक्विडिटी प्रोवाइड करनी थी, स्टेक करना था, तीनों हम लोगों ने कर दिया। अब ये वाला जो टास्क है इसमें क्या करना है, Layer bank का सप्लाई करना है बीटीसी में और उसके बाद बोरो करना है। तो फर्स्ट नंबर पे स्टार्ट, ये फर्स्ट नंबर वाले को स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। इसको भी डेस्कटॉप मोड पे कर लीजिएगा। इसका जितना टास्क है ना सब डेस्कटॉप मोड पे ओपन करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मोबाइल में ये काम नहीं कर रहा है। तो माइसिस ब्राउज़र में आप इसको काम कर, इसको करिएगा तो माइसिस ब्राउज़र में हो जाएगा, Kivi browser में आपको ज़्यादा ही problem होगी, ठीक है। यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाइएगा तो यहाँ पे मार्केट वाले में एक बीटीसी का और एक यूएसडी यूएसडीसी का ऑप्शन शो करेगा। You BTC वाले में यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना ये प्लस बी टू पॉइंट्स, इस पर क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पे सप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे ये एरो दिया हुआ है ना, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Metamask का ऑप्शन शो करेगा। इस तरीके से आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी। सिंपल सा नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, कनेक्ट पे क्लिक करेंगे, ये आपका सक्सेसफुल कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वापस से बी टू पॉइंट्स पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे अब आपके कनेक्ट हो गया है। यहाँ पे वापस से रिक्वेस्ट गई है, कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे पहले रिजेक्ट करेंगे, देखें क्या आ रहा है ट्रांजैक्शन के लिए। यहाँ पे हमारे पास जो बैलेंस है वो है बीटीसी में ज़ीरो पॉइंट एक दो तीन थ्री ज़ीरो नाइन नाइन है। तो यहाँ पे हम सप्लाई दे देंगे ज़ीरो पॉइंट एक दो तीन चार चार ज़ीरो वन की, ठीक है। चार जीरो वन की सप्लाई देंगे, zero point four time zero one, और यहाँ पे सप्लाई पे क्लिक कर देंगे।
सप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी और यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। ये बीटीसी में आपकी सप्लाई हो हो गई सक्सेसफुल। ये बीटीसी में आपकी सप्लाई हो गई, ये नीचे आपका शो करने लगा। और उसके नीचे यूएसडीसी का ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे यूएसडीसी आपकी यहाँ पे हंड्रेड आप चाहे जितनी की यहाँ पे सप्लाई कर सकते हैं, हम हंड्रेड की कर दे रहे हैं। और ऐड अप्रूव यूएसडीसी पे क्लिक करेंगे, आपके Metamask में अप्रूवल के लिए जाएगा। और यहाँ पे मैक्सिमम करके और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करके अप्रूव कर देंगे। ठीक है, ये भी हो जाएगा आपका सक्सेसफुल। फिर आप सप्लाई पे क्लिक करेंगे और आपके Metamask में वापस से ट्रांजैक्शन रिक्वेस्ट जाएगी, कंफर्म पे क्लिक करेंगे और ये इसमें भी आपकी सप्लाई हो गई। ठीक है, सप्लाई हो गई आपकी। तो यहाँ पे ये बीटीसी वाले पे पहले क्लिक करेंगे और अब यहाँ पे बोरो कर देंगे हम। यहाँ पे इसे ऑन कर दीजिएगा। ऑन करेंगे तो आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी, कंफर्म पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अब बोरो पे क्लिक करेंगे, बोरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बोरो पे क्लिक करेंगे। अब कितने का बोरो करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपका शो कर रहा है, तो यहाँ पे जो नीचे वाला अमाउंट शो कर रहा है ना मैक्सिमम, सिर्फ सिर्फ मैक्सिमम पे क्लिक करेंगे तो जो नीचे वाला अमाउंट है ना उसको आप बोरो कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सिक्स की जगह सिक्स है तो यहाँ पे इसे हम थ्री कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम थ्री कर देंगे, इसकी इतनी की सप्लाई करें, बोरो कर देंगे। बोरो पे क्लिक करेंगे, हंड्रेड परसेंट का बोरो ना नहीं करते हुए कुछ आधे का बोरो करिएगा। बोरो पे क्लिक करिएगा, आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सप्लाई और बोरो ही करना है आपको। कंफर्म पे क्लिक करिएगा। और लास्ट में एक चीज़ मैं आपको और बताऊंगा कि इससे आपको क्या प्रॉफिट होने वाला है कि ये जो इससे पहले वाला जो आपने टास्क कंप्लीट किया था, अब यहाँ पे इसका बोरो भी हो गया। अब U S D T, U S D C का बोरो कर देंगे, यूएसडीसी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपका देखिए बोरो वाला पॉइंट यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, आपका टोटल यूएसडीसी जो है वही शो कर रहा है। तो यहाँ पे इस एरो पे, यहाँ पे ये जो है यहाँ पे available as available as collateral, इस पे इस वाले एरो पे क्लिक करिएगा ना तो आपके Metamask में रिक्वेस्ट जाएगी ट्रांजैक्शन की। यहाँ पे कंफर्म करिएगा तो यहाँ पे बोरो वाला जो है वो भी शो करने लगेगा पॉइंट। अभी नहीं शो कर रहा है यहाँ पे, हाँ अभी भी नहीं शो किया, हाँ ये ऑन हो गया अब। ठीक है, सप्लाई दस डॉलर की यहाँ पे शो कर रही है, तो यहाँ पे हम मैक्सिमम पे क्लिक करते हैं।
सौ की जगह दस ही दे दिया क्या? हाँ, ये पूरा ही पॉइंट यहाँ पे शो कर रहा है इस वाले में, यूएसडीसी वाले में। तो बोरो आपका जो सप्लाई, ये सप्लाई पे आ गया है ना, तो आपको यहाँ पे बोरो पे जाना है, क्योंकि हमने क्लिक किया था तो सप्लाई पे ही आया है, तो यहाँ पे आपको बोरो पे जाना है, ठीक है। अब ये वो जो ऑप्शन ये आपने सप्लाई में ये ऑन किया है, ये बीटीसी में भी ऑन कर दीजिएगा और उसके बाद बोरो पे क्लिक करिएगा तो यहाँ पे आपका ये सारा पॉइंट यहाँ पे सब शो करेगा। यहाँ पे मैक्सिमम पे क्लिक करेंगे तो, तो आपका ये आ, कितना है, आठ पॉइंट है, इतना आप बोरो कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आठ की जगह सेवन बोरो कर देते हैं इसका, और यहाँ पे बोरो पे क्लिक कर देंगे। आपके Metamask में वापस से ट्रांजैक्शन रिक्वेस्ट जाएगी, कंफर्म पे क्लिक करेंगे। देखिए ये सप्लाई भी हो गया और बोरो भी हो गया, दोनों काम हो गया। अब वापस से पिछले वाले पेज पे आएंगे, बी टू नेटवर्क के पेज पे, और दोनों को रिफ़्रेश करेंगे, ये टास्क आपका डन हो जाएगा। अभी नहीं हो रहा, कुछ देर में। हाँ देखिए ये पचास पचास पॉइंट ये दोनों आपके क्लेम हो गए। यहाँ पे हमारे पाँच सौ चालीस पॉइंट यहाँ पे अर्न हो गए। और देखिए रैंक कितनी चाहिए, बाईस हज़ार थी, पाँच सौ तैंतालीस रैंक आ गई। तो इस तरीके से आप अपनी रैंक भी सही करते जाइएगा, बढ़ाते जाइएगा और जो है कि सब कलेक्ट करते जाइएगा। तो देखा दोस्तों, आपने एक एक करके आपने सारे टास्क कंप्लीट कर लिए हैं और ये सारे टास्क कंप्लीट करके अपने पॉइंट अर्न करते रहिए। और यहाँ से आप इस पर आपने जो वॉलेट कनेक्ट किया है इस पर क्लिक करके और यहाँ पे जाके B two testnet faucet इस पर क्लिक करके जब आप टास्क कंप्लीट करने जाएँ जिस दिन, यहाँ पर फोसेट भी क्लेम कर लिया करिए, ठीक है, ताकि आपको फोसेट की कमी ना हो। तो सबसे पहले Metamask में हम जाएंगे और बी टू नेटवर्क का वॉलेट एड्रेस उठा लेंगे और ये कॉपी कर लेंगे और वापस से इसी पेज पे आएंगे और यहाँ पे पेस्ट करके और यहाँ पे क्लेम पे क्लिक कर देंगे। देखिए ट्रांजैक्शन सबमिटेड हो गया, ये हमें मिल जाएगा। अब उसके अलावा यहाँ पे यूनिसेट वॉलेट में जाएंगे और इसका भी वॉलेट एड्रेस कॉपी कर लेंगे, इसका भी वॉलेट एड्रेस कॉपी कर लेंगे और इसमें आएंगे और यहाँ पे इसका भी वॉलेट एड्रेस पेस्ट कर देंगे और यहाँ पे क्लेम पे क्लिक कर देंगे। ये भी सबमिटेड हो गया। देखिए ये जो आप सबमिट कर रहे हैं, यहाँ से बैक करिए तो यहाँ पे इसमें आपको बैलेंस कभी-कभी मिल जाएगा। तो अगर इसमें आपके पास बैलेंस है और उसमें बैलेंस नहीं है तो सेंड पे क्लिक करके यहाँ पे सेंड पे क्लिक करिएगा और जिसमें लेना है, मान लीजिए Metamask में लेना है तो Metamask से वॉलेट वॉलेट एड्रेस पेस्ट करिए। और अगर आपको अगर आपको यूनिसेट में लेना है तो यूनिसेट का वॉलेट एड्रेस पेस्ट करिए और यहाँ पे जितना भेजना है उतना यहाँ पे लिख के और यहाँ पे कंफर्म कर दीजिए, आपके वॉलेट एड्रेस में अमाउंट पहुँच जाएगा। तो इस तरीके से भी वहाँ पे पहुँचा सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को क्लियर हुआ होगा कि किस तरीके से किस किस तरीके से आपको यहाँ पे टास्क कंप्लीट करना है। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पे पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।